दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का MGV study point YouTube channel में। तो दोस्तों आज का हमारा जो टॉपिक है ये सामाजिक विज्ञान क्लास सिक्स का और ये वीडियो पार्ट फोर है। इससे पहले तीन वीडियो अपलोड हो चुके हैं जिसमें 25 25 क्वेश्चन है, तो आप देख सकते हैं प्लेलिस्ट में। और ये जो सामाजिक विज्ञान का ये जो टॉपिक है जिसमें 25 क्वेश्चन है और ये है NCERT based top most question 25। ये क्वेश्चन रीट, सी टेट और अन्य सभी राज्य स्तरीय टेट परीक्षाओं के लिए लेवल फर्स्ट और सेकंड दोनों के लिए इम्पोर्टेंट है और सभी शिक्षक भर्ती परीक्षाओं के लिए भी उपयोगी क्वेश्चन है। और अन्य क्वेश्चन जो पटवारी और अन्य जो एग्जाम है उनके लिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये जीके के क्वेश्चन है। तो ज़रूर इस वीडियो को लास्ट तक देखें, लाइक शेयर भी करें। अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर इसको सब्सक्राइब कर दें। और आप MGV study point YouTube channel की प्लेलिस्ट में old solved paper mix question series जो विभिन्न एग्जाम बेस्ड सीरीज है तो आप देख सकते हैं, आपकी हेल्प के लिए वीडियो अपलोड किया गया है। तो अब चलते हैं, बात कर लेते हैं आज के हमारे इन क्वेश्चन 25 की। क्वेश्चन 25 जो कि फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, V V A P A T का पूरा नाम क्या है? तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं V V P A T का पूरा नाम क्या है और यहाँ पे हमारा answer option voter verifiable paper audit trail. और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है सेकंड। क्वेश्चन सेकंड में स्टेपीज घास के मैदान कहाँ पाए जाते हैं? तो अब हम बात कर रहे हैं स्टेपीज घास के जो मैदान है वो यूरेशिया में पाए जाते हैं और यूरेशिया नाम है वो एशिया और यूरोप महाद्वीप दोनों से मिलकर के बना है। यूरोप और एशिया महाद्वीप दोनों से मिलकर के यूरेशिया शब्द बना है और स्टेपीज घास के मैदान है ये यूरेशिया में पाया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है थ्री। क्वेश्चन थ्री में यूनान में सात तारों के समूह को क्या कहा जाता है? तो बात कर रहे हैं सात तारों के समूह को यूनान में कहा जाता है और आंसर स्मॉल बियर, स्मॉल बियर कहला जाता है यूनान में सात तारों के समूह को। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फोर। क्वेश्चन फोर में आखिर बार हेली धूमकेतु को कब देखा गया? तो बात कर रहे हैं हेली धूमकेतु को और इसको आखिर बार देखा गया था 1986 में। हेली धूमकेतु को आखिर बार 1986 में देखा गया था। और चलते हैं बात कर लेते हैं आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फाइव।
क्वेश्चन फाइव में सात तारों को समूह को ब्रिटेन में क्या कहा जाता है? सात तारों के समूह को ब्रिटेन में क्या कहा जाता है? और यहाँ पे हमारा आंसर है खेत जुताई वाला हल। जो ब्रिटेन के लोग हैं वो सात तारों के समूह को खेत जुताई वाला हल कहते हैं। तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और विभिन्न प्रकार की मिक्स क्वेश्चन सीरीज और ओल्ड सोलोड पेपर आप देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं next question number six. Question six में हमारा सौर मंडल किस आकाश गंगा में स्थित है? तो बात कर रहे हैं हमारे सौर मंडल की, और ये कौन से मंडल में, कौन सी आकाश गंगा में स्थित है हमारा सौर मंडल? तो यहाँ पे हमारा आंसर है ऐरावत पंथ या मंदाकिनी नामक आकाश गंगा में स्थित है। तो हमारा सौर मंडल है वो मंदाकिनी नामक आकाश गंगा में है, या इसको ऐरावत पथ भी कहा जाता है। और बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो आगे क्वेश्चन नंबर है हमारा सेवन। क्वेश्चन सेवन में सूर्य सौर मंडल के केंद्र में है, सभी ग्रह इसके चारों ओर चक्कर लगाते हैं, ये सर्वप्रथम किसने बताया था? ये सर्वप्रथम किसने बताया था कि सूर्य सौर मंडल का केंद्र बिंदु है और सभी ग्रह इसके चारों ओर चक्कर लगाते हैं? तो यहाँ पे हमारा आंसर है कोपरनिकस। कोपरनिकस ने सबसे पहले ये बताया था कि सूर्य सौर मंडल के केंद्र के चारों है और इसके जो सभी ग्रह है वो चारों ओर चक्कर लगाते हैं, ये कहा था कोपरनिकस ने। और आर्यभट्ट ने कहा था कि जो पृथ्वी है वो अपनी अक्ष पर घूर्णन करती है या घूमती है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो हमारे पास आगे क्वेश्चन नंबर है एट। क्वेश्चन एट में शनि ग्रह का उपग्रह कौन सा है? तो बात कर रहे हैं शनि के उपग्रह का, और ये है टाइटन। शनि का जो ग्रह है वो टाइटन है, उपग्रह जो टाइटन है। और चलते हैं बात करते हैं तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है नाइन। क्वेश्चन नाइन में अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संगठन ने 2006 में एक ग्रह को बौने ग्रह का दर्जा दे दिया है, ये कौन सा ग्रह है? तो 2006 में प्लेटो को बौने ग्रह का दर्जा दे दिया गया है। और अब पहले जो हमारे सौर मंडल में नौ ग्रह थे, लेकिन अब 2006 में प्लेटो को बौना ग्रह दर्ज करने के बाद इनकी संख्या आठ रह गई है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, तो बात कर लेते हैं आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है टेन। क्वेश्चन टेन में भारत में इसरो द्वारा श्रीहरिकोटा से अक्टूबर 2015 में देश की पहली अंतरिक्ष वेधशाला कौन सी प्रक्षेपित की गई थी? तो बात कर रहे हैं इसरो ने हरिकोटा से अक्टूबर 2015 में पहली अंतरिक्ष वेधशाला जो प्रेषित की थी ये एस्ट्रोसेट थी, एस्ट्रोसेट। और बढ़ते हैं आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है इलेवन।
क्वेश्चन इलेवन में 1961 में यूरी गागरिन ने किस अंतरिक्ष यान से अंतरिक्ष यात्रा की थी? तो बात कर रहे हैं 1961 की, जब यूरी गागरिन ने अंतरिक्ष यात्रा की थी तो उस समय यान का नाम था, तो ये था वोस्तोक फर्स्ट। वोस्तोक फर्स्ट था ये अंतरिक्ष यान जो यूरी गागरिन ने 1961 में अपनी अंतरिक्ष यात्रा में यूज किया था। और बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है ट्वेल्व। क्वेश्चन ट्वेल्व में आकाशीय पिंडों को देखने वाली दूरबीन का आविष्कार कब और किसने किया था? हमें ये बताना है कि आकाशीय पिंडों को देखने वाली दूरबीन का आविष्कार कब और किसने किया था। तो यहाँ पे हमारा आंसर है 1610 में इटली के गैलीलियो ने किया था। तो दूरबीन का आविष्कार गैलीलियो ने किया था और ये इटली में 1610 में हुआ था। चलते हैं आगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन। क्वेश्चन थर्टीन में सिद्धांत शिरोमणि ग्रंथ की रचना किसने की थी? तो बात कर रहे हैं सिद्धांत शिरोमणि की ग्रंथ की रचना और ये की थी भास्कराचार्य द्वितीय ने। सिद्धांत शिरोमणि ग्रंथ की रचना भास्कराचार्य द्वितीय ने की थी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फोर्टीन। क्वेश्चन फोर्टीन से पहले वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। विभिन्न एग्जाम के जो आप मिक्स क्वेश्चन और ओल्ड सोलोड पेपर देख सकते हैं। चलते हैं, बात करते हैं सर्वप्रथम दूरबीन का आविष्कार किसने किया था। तो हम बात कर रहे हैं सर्वप्रथम दूरबीन का आविष्कार और आंसर है हेंस लिपेर्सी। हेंस लिपेर्सी ने सर्वप्रथम दूरबीन का आविष्कार किया था। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे है और आपसे पूछा जा रहा है, इसको पहले हम यहाँ से क्वेश्चन रीड करते हैं। तो आपसे पूछा जा रहा है फिफ्टीन, उदयपुर जिले की फतेह सागर झील में एक टापू पर स्थित देश की सबसे बड़ी दूरबीन सौर दूरबीन का नाम। तो बात कर रहे हैं उदयपुर की जो फतेह सागर झील है उसमें देश की सबसे बड़ी एक जो सौर दूरबीन है उसका नाम है मास्ट। और चलते हैं बात करते हैं तो आगे क्वेश्चन नंबर है हमारे पास सिक्सटीन। क्वेश्चन सिक्सटीन में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो का गठन कब और किसने किया था? तो बात कर रहे हैं इसरो के संगठन की, कब किया गया था? तो ये उन्नीस सौ बासठ में किया गया था। किसने किया गया था? तो डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा ने किया था। किसने किया था? डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा ने किया था। कब किया गया था? तो उन्नीस सौ बासठ में किया गया था। बात कर रहे हैं हम भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो।
और चलते हैं आगे, हमारे पास क्वेश्चन नंबर है सेवनटीन। क्वेश्चन सेवनटीन में चंद्रमा की सतह पर पहला कदम रखने वाले व्यक्ति का नाम क्या था? तो बात कर रहे हैं चंद्रमा पर पहला कदम रखने वाला व्यक्ति कौन था? ये था नील आर्मस्ट्रॉन्ग। नील आर्मस्ट्रॉन्ग और ये चंद्रमा पर पहले, सबसे पहले कदम रखने वाला था। और चलते हैं अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर एटीन, विश्व का सबसे छोटा महासागर कौन सा है? तो बात करें अगर छोटे महासागर की और वो भी विश्व में, तो हमारा आंसर है आर्कटिक महासागर। आर्कटिक महासागर है विश्व का सबसे छोटा महासागर है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है नाइनटीन। क्वेश्चन नाइनटीन, विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? तो अब हम अगर बात करें विश्व के सबसे बड़े महासागर की, तो यहाँ पे हमारा आंसर बनता है प्रशांत महासागर। प्रशांत महासागर विश्व का सबसे बड़ा महासागर है। और नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी। क्वेश्चन ट्वेंटी में अंटार्कटिका की खोज किसने की थी? तो बात कर रहे हैं अंटार्कटिका की खोजकर्ता की, और ये था captain James Cook. Captain James Cook ने अंटार्कटिका की खोज की थी और ये की थी सत्रह सौ तिहत्तर में। सत्रह सौ तिहत्तर में कैप्टन जेम्स कुक ने अंटार्कटिका की खोज की थी। और चलते हैं बात कर लेते हैं। तो आगे क्वेश्चन नंबर है twenty one. Question twenty one में अंट-, अंटार्कटिका में पहला कदम किसने रखा था? तो बात कर रहे हैं अंटार्कटिका में सबसे पहले कदम रखने वाला कौन था, और ये था जॉन डेविस। जॉन डेविस और 1821 में इन्होंने अपना पहला कदम रखा था अंटार्कटिका में। और बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी टू। क्वेश्चन ट्वेंटी टू में अंटार्कटिका में भारत द्वारा स्थापित शोध केंद्र का नाम बताइए। तो आपसे पूछा जा रहा है कि अंटार्कटिका में जो शोध केंद्र भारत ने स्थापित कर रखा है उसका नाम क्या है, और आंसर है मैत्री। अंटार्कटिका में भारत द्वारा स्थापित शोध केंद्र का नाम है मैत्री। और बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी थ्री। क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री में विश्व का सबसे बड़ा पठार कौन सा है? तो बात कर रहे हैं विश्व की, और सबसे बड़ा पठार है वो है तिब्बत का पठार। तिब्बत का पठार है वो विश्व में सबसे बड़ा पठार है। और नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी फोर। क्वेश्चन ट्वेंटी फोर में विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है और किस द्वीप पर या महाद्वीप में है? तो बात कर रहे हैं विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात, तो ये है एंजल, और ये दक्षिण अमेरिका के वेनेजुएला में स्थित है। तो विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है वो एंजल है, और ये किस महाद्वीप में है? तो ये दक्षिण अमेरिका के वेनेजुएला में स्थित है।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी फाइव, जो इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। और क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? तो अगर हम बात करें विश्व में सबसे छोटे देश की, तो हमारा आंसर है वेटिकन सिटी। वेटिकन सिटी है ये विश्व का सबसे छोटा देश है। तो दोस्तों रीट संबंधी ये 25 क्वेश्चन आपको कैसे लगे कमेंट करके बताना और लाइक शेयर करते रहना। नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तब तक के लिए धन्यवाद।